नमस्कार, आप सभी का राजस्थान के Jodhpur शहर में बहुत बहुत स्वागत है। राजस्थान को कई ऐतिहासिक महलों के लिए जाना जाता है। राजस्थान के लगभग हर ज़िले में कई ऐसे ऐतिहासिक इमारत है जिन्हें देखने और घूमने के लिए देश के साथ साथ विदेशी सैलानी भी समय समय पर आते रहते हैं। तो राजस्थान के Jodhpur ज़िले में एक ऐसा भवन या महल है जिसे कह सकते हैं जो हर सैलानी को आश्चर्यचकित कर देता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Umaid Bhawan Palace के बारे में। Umaid Bhawan Palace राजस्थान के Jodhpur में स्थित एक बहुत ही शानदार और खूबसूरत महल है। भारत के मध्यकाल में निर्मित यह महल अपने इतिहास और बेहतरीन संरचना के लिए पूरे विश्व में विख्यात है। तो आइए हम पहुंच चुके हैं Umaid Bhawan Palace के जस्ट सामने में और वहां से देखिए पूरा आप Jodhpur शहर जो देख सकते हैं, जिसे गोल्डन सिटी भी कहते हैं। देखिए सभी बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ आने के जो रास्ता था वो भी बहुत ही रोमांचक था।
अभी हम लोग उम्मेद पैलेस होटल के सामने जस्ट खड़े हैं, रोड किनारे और दीवार के साथ। पीछे आपको Jodhpur शहर का नज़ारा दिख रहा होगा, जो उम्मेद पैलेस एक पहाड़ी पर बसा हुआ है, बना हुआ एक होटल है, बहुत खूबसूरत होटल जो फाइव स्टार होटल है।
चलिए चलते हैं हम गेट के अंदर और उसके बाद टिकट लेने के बाद अंदर पूरा जानेंगे कि ये उम्मेद पैलेस क्यों बनवाया गया, इसके बनाने के पीछे कारण क्या था, जो बहुत ही अच्छा भलाई का कारण था। तो पहले हमने टिकट ले लिया, यहाँ पर एक पर्सन के लिए सिक्सटी रुपीज़ है। तो मैं और हस्बैंड आए हुए हैं तो एक सौ बीस रुपये हमने पे किया। फिर साथ ही गवर्नमेंट की तरफ से ही नियुक्त जो है गाइड मिल जाएंगे आपको, जिसे टू फिफ्टी रुपीज़ पे करके आप अपने साथ ले आ सकते हैं। गाइड लेना कंपलसरी नहीं है, ये आपकी मर्जी पे है। अगर आप इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा डिटेल में ऐतिहासिक कारणों को जानना चाहते हैं तो गाइड ज़रूर कर लीजिए। अगर पुरानी चीज़ जानने के शौकीन हैं तो हम नेट पे भी अगर सर्च करते हैं तो उन छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं मिल पाती है जो गाइड हमें देते हैं।
Welcome here in the Jodhpur city. Jodhpur जिसे, अ, कहा जाता था मारवाड़। मारवाड़ का मीनिंग ही होता है कि मार यानी मरु, डेजर्ट जहाँ पर था। यहाँ आज से सौ बरस पहले दूर दूर तक केवल डेजर्ट था। यहाँ ऐसा कहा जाता है कि जब कोई, अ, दुश्मन लोग आते थे तो वो वापस जिंदा नहीं जा पाते थे बिकॉज ऑफ डेजर्ट। और मारवाड़ जिसका बाद में नाम बदलकर Jodhpur हो गया, अ, ये 1459 की बात है जब यहाँ के राजा थे राव जोधा जी, जिन्होंने सबसे पहले फोर्टीन मई, फोर्ट, अ, ट्वेल्थ मई 1459 को इस, अ, Jodhpur में मेहरानगढ़ फोर्ट का फाउंडेशन रखा था। तो ये जो, अ, जोधा जी के नाम पर हमको जो है Jodhpur सिटी नेम मिला है। और उसके बाद फिर फोर्ट के, अ, बन जाने के बाद, अ, उसके काफ़ी लगभग चार, साढ़े चार सौ साल बाद में 1929 से जो है इस रॉयल पैलेस को बनवाना शुरू किया गया during period of Umaid Singh ji, जब यहाँ के राजा थे उमेद सिंह।
ने हमें बताया कि Jodhpur का Umaid Bhawan Palace विश्व प्रसिद्ध है। इसके निर्माण का इतिहास एक संत के श्राप से जुड़ा है।
जिन्होंने क्रोध में आकर यहाँ के राठौर वंश को अकाल और महामारी का श्राप दे दिया था। इसके बाद 1920 के दशक में Jodhpur को लगातार तीन वर्षों का अकाल का सामना करना पड़ा। अकाल के कारण इस रियासत के स्थानीय लोगों ने तत्कालीन राजा उमेद सिंह से रोजगार की मांग की। स्थानीय लोगों को रोजगार देने के लिए तत्कालीन राजा ने एक भव्य महल के निर्माण का फैसला लिया। हम चलते हैं उमेद भवन के museum में। ये आगंतुकों को भव्य जीवन शैली और शाही भव्यता की झलक प्रदान करता है। संग्रहालय के अंदर प्रवेश करते ही जो हॉल मिलेगा वहाँ पे राजा उमेद सिंह के पूरे परिवार की तस्वीर लगी हुई है, जिसमें कुछ तस्वीर जो है बांस से बनाई हुई है और पूरी जानकारी भी दी हुई है। तो ये जो आप ब्लैक एंड वाइट फोटो देख रहे हैं वो राजा उमेद सिंह की है और इसके उमेद सिंह जी के बाद उनके पुत्र हनुमंत जी ने यहाँ पर उत्तराधिकारी बने थे और 1952 में इनकी मृत्यु के बाद Gaj Singh द्वितीय अपने पिता के उत्तराधिकारी बने और उन्होंने बाद में महल के एक हिस्से को होटल और संग्रहालय में बदलने का निर्णय लिया था। तो इस तस्वीर में देख सकते हैं कि वो इंदिरा गांधी के साथ है, साथ में सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी हैं, जवाहरलाल नेहरू जी हैं। इस तरह से यहाँ बहुत सारी ऐसी तस्वीरें हैं जो पुरानी यादों को ताज़ा करती हैं। तो संग्रहालय को देखते देखते साथ में हम इस बात की फिर से चर्चा भी करेंगे इसके बनाने के कारण पे। तो जब यहाँ पे अकाल के बाद उन लोगों ने रोजगार की ज़रूरत पड़ी स्थानीय लोगों को, तब उमेद सिंह जी ने योजना तैयार करने के लिए सबसे प्रसिद्ध जो है वास्तुकार हेनरी वॉन लैंगस्टर को बुलाया और इसका कार्यभार उन्हें सौंपा। इसके बाद महल का निर्माण जो है सन उन्नीस सौ उनतीस में 1929 ईस्वी में शुरू किया गया और इसे बहुत धीमी गति से बनाया जाने लगा, क्योंकि इससे स्थानीय लोगों को अवकाश में निपटने का अवसर मिल गया। और 1943 में अकाल के समाप्त होने के पश्चात ये महल 1944 में बनकर तैयार हो गया। तो इस तरह से महल को बनने में लगभग 15 साल का समय लगा। इस महल को बनाने के लिए जो है सिर्फ स्थानीय लोगों का उपयोग किया गया, जिनकी संख्या ढाई हज़ार से तीन हज़ार के लगभग थी। जब इस महल को खोला गया था, Umaid Bhawan Palace Jodhpur को दुनिया के सबसे शाही निवासों में से एक माना जाता था। हालांकि यह आवासीय स्थान के रूप में अच्छी तरह से काम नहीं कर सका, क्योंकि उमेद सिंह यहाँ केवल चार वर्षों तक रहे थे। 1947 में उनकी मृत्यु के बाद हनुमंत सिंह उत्तराधिकारी बने और 1952 में उनकी मृत्यु के बाद महाराजा Gaj Singh उत्तराधिकारी बने। इस समय में Gaj Singh जी अपने परिवार के साथ महल के एक हिस्से में रहते हैं। तो सामने जो पेंटिंग देख रहे हैं वो हाथ से बनी हुई पेंटिंग है, जिसमें राजा उमेद सिंह जी हैं। वो महल के जो पहला ईंट रखा जाता है उसके वो रख रहे हैं यहाँ पे, उसके लिए पेंटिंग बनाई गई है। और ये पूरा स्ट्रक्चर है Umaid Bhawan Palace का, जिसमें जो मेन वाला जो एंट्रेंस देख रहे हैं वो होटल का है और साइड से जो लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा है यहाँ से museum का रास्ता है। और जब सबसे लेफ्ट पार्ट दिख रहा है ये शाही निवास है, जहाँ अभी भी राजा जो रहते हैं अपने परिवार के साथ में। इस तरह से बहुत सारी यहाँ पे यहाँ की पिक्चर्स और पुराने समय की पिक्चर्स लगी हुई हैं, आपने जो महल का स्ट्रक्चर देखा था, उसमें जो मौजूदा समय में इसे तीन हिस्सों में विभाजित किया गया है। पहला रॉयल निवास, दूसरा Umaid Bhawan Palace Museum और तीसरा तीसरा जो है लग्जरी होटल है। और सामने जो देख रहे हैं वो तेंदुआ की जो खाल है वो ओरिजिनल है, जिसे राजा उमेद सिंह ने माउंट आबू में जो है हंट किया था और उसके अंदर जो है अभी आर्टिफिशियल स्टफ़ करके रखा गया है। तो ये सब जो देख रहे हैं शाही दरबार में इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ें हैं। इसके आगे कटलरी संग्रह दिखाते हैं। तो ये जो प्लेट्स दिख रहे हैं, इसमें जो ऊपर नीचे जो गोल्डन कलर का दिख रहा है, ये रियल के गोल्ड का बना हुआ था। इस तरह से यहाँ शाही परिवार की कटलरी का की विरासती संग्रह है। इसमें कांच और चीनी मिट्टी के बर्तनों की कई किस्में प्रदर्शित हैं, जिसमें प्लेट, वाइन ग्लास और अन्य बहुत सारी क्रॉकरी है। उस समय की वास्तुकला और उनके भव्य जीवन की याद दिलाती है। महारानी विक्टोरिया जी की एक स्टेचू बनी हुई है और इस संग्रहालय में पूरा जो है ट्रॉफी बार में पाया गया है। ये हाथी के पैरों का स्टूल, बाघ के खाल से बना कुशन, सुअर के दांत और अन्य आकर्षक कलाकृतियाँ यहाँ प्रदर्शित की गई हैं। तो आगे भी इस तरह से आपको घर में यूज़ होने वाली जिस तरह के इत्र वगैरह जो थे, वो जो वो यूज़ करते थे राष्ट्रीय परिवार, वो सब चीज़ों की भी प्रदर्शनी जो है काफ़ी अच्छी है। तो इस तरह से जो एक ये museum है, इसमें आना अच्छा लगा और इस पूरे संग्रहालय में शाही परिवार के इतिहास और उसकी परंपराओं को अच्छी तरह से प्रदर्शित किया गया है। संग्रहालय में कलात्मक भित्ति चित्र और कला और सांस्कृतिक वस्तुओं की अन्य जो टुकड़े यहाँ पर मौजूद हैं। इस संग्रहालय का रखरखाव बहुत अच्छा है। इसमें महाराजा और उसके शाही परिवार से जुड़ी बहुत सी प्राचीन वस्तुएँ जो हैं मौजूद हैं और जो आपको अलग-अलग हॉल में जो है प्रदर्शित की हुई हैं। जैसे अभी हम जिस रूम में एंटर करेंगे, यहाँ पे पेंटिंग संग्रह है, जिसमें संग्रहालय में संग्रह में शाही परिवार की तस्वीरें, लघु चित्र, पौराणिक कहानियाँ और महत्वपूर्ण घटनाओं दर्शाने वाले चित्र भी मौजूद हैं। और सभी जो है एक से बढ़कर एक हैं। जैसे हम यहाँ देख रहे हैं कि हथियार संग्रह जो दिख रहा है, जो शाही परिवार की तलवार, ढाल और अन्य शस्त्रागार आपको मिलेंगी। इसमें आपको मध्यकालीन की कई तरह की दुर्लभ वस्तुएं मिलेंगी। जो सामने ताला देख रहे हैं और ये जो बर्तन है, ये पहला बर्तन और छेनी है जो यह महल बनाने के लिए इस्तेमाल की गई है। सामने ये कलश देख रहे हैं, ये गणगौर पूजा में महिलाएं यूज़ करती थी। इस तरह से हम इस रूम से बाहर निकलते हैं और चलते हैं फिर दूसरे हॉल में, जहाँ पे आपको अलग-अलग तरह की बहुत सी चीज़ें मिलेंगी, देखने को मिलेंगी। जैसे यहाँ पे अलग-अलग जो है राजसी परिवार की जो बैठक लगती होंगी और उसके पीछे बहुत ही जो खूबसूरत पेंटिंग लगी हुई है और ये सारी पेंटिंग जो है हाथ से बनी हुई है और छत पे गोल्डन प्लेटेड जो है जो है पॉलिश किया गया हुआ है यहाँ पर। आगे जो हम देख पा रहे हैं वो है यहाँ पर घड़ियों का संग्रह। इसमें दुनिया भर के प्राचीन और सजावटी घड़ियों का एक व्यापक संग्रह है। गैलरी में अलग-अलग आकार और साइज की अमूल्य पुरानी घड़ियां रखी हुई हैं जो देखने में बहुत ही खूबसूरत है और सबकी अपनी अलग कहानी है। जो यहाँ पे गाइड जो है काफ़ी अच्छे से उन्होंने पूरे विस्तार से जो है सभी घड़ियों के बारे में उन्होंने बताया। तो बाहर निकलते ही ये बाहर में आंगन जैसा बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ के जो जो ये मेहराब जो बने हुए हैं ना, यहाँ के जो गलियारे बने हुए हैं वो बहुत ही खूबसूरत हैं। Umaid Bhawan Palace और इसी संग्रहालय जो है ये भारतीय और यूरोपीय स्थापत्य शैली का एक मिश्रण है। ये महाराज उमेद सिंह ने इस जगह का डिज़ाइन बनाने के लिए आर्किटेक्ट हेनरी वॉल लेंचेस्टर को नियुक्त किया था, जिन्होंने भारतीय आर्किटेक्ट बुधमल रॉय के साथ मिलकर के इसका अंतिम लेआउट तैयार किया था। महल का निर्माण मुख्य वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य जी और एस एस जैकब के मार्गदर्शन में पूरा हुआ था और ये इंडो डेको शैली में बनाया हुआ है, जो बहुत ही खूबसूरत है। महल जो है पीले बलुआ पत्थरों से बना है और ये जो है बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। यहाँ घूम करके जो है बहुत अच्छा लगा, खासकर जब इसकी गलियारे में आप जो घूमते हैं ना, वहाँ बहुत अच्छा लगा जब निकलते हैं। और जो लेफ्ट राइट हैंड साइड में जो आप देख रहे हैं, यहाँ से एंट्री है महल की, जो जो है लग्जरी होटल है। जो लग्जरी होटल का जो है, जो यहाँ पे जो अगर आप रूम में रहना चाहते हैं, यहाँ पर अगर रहने की उत्सुक हैं, तो आपको यहाँ का एक दिन किराया जो है फोर्टी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट होता है और उससे प्राइस जो है अलग अलग रूम के अलग अलग प्राइस है। लेकिन स्टार्टिंग जो है फोर्टी फाइव है। और इसके अंदर जो है हमने तस्वीरें देखी जो है इसके अंदर की, वो रूम के लग्जरी होटल की तस्वीरें एकदम बहुत ही कमाल की है, जिसे आप जो है वहाँ जा कर के आप देख सकते हैं और इंटरनेट पे आप इस होटल के रूम की तस्वीरें तो देख ही सकते हैं कि हमें वहाँ जाने की इजाज़त नहीं है। जो वहाँ पे ठहरेंगे वो ही इसका आनंद ले सकते हैं। और सामने देख रहे हैं कि बहुत ही खूबसूरत गार्डन है और इस गार्डन की वजह से जो आप यहाँ पे आराम से पूरा गार्डन में घूम सकते हैं, वहाँ पे टहल सकते हैं, थोड़ी देर बैठ के विश्राम भी कर सकते हैं। गार्डन में सुबह के समय में आपको बहुत सारी अलग-अलग पंछियों की आवाज़ जो है, मोर की आवाज़ सुनाई देगी, जो आपको बहुत ही अच्छा महसूस करेगा। बड़े-बड़े पेड़ हैं, बहुत ही अच्छी हरियाली है। सुबह के नौ बजे से पाँच बजे तक घूम सकते हैं, बहुत ही अच्छा समय निकलेगा। आराम से दो से तीन घंटे के बीच में पूरा गार्डन घूमिए, बहुत अच्छा एहसास होगा। अगर खासकर आप पुरानी गाड़ी देखने के शौकीन हैं तो यहाँ पे गाड़ियों का भी एक संग्रह है, जहाँ पे आकर के आप देख सकते हैं, जो शीशे के अंदर पूरी तरह से बंद है। कहते हैं कि साल में एक बार इन गाड़ियों को बाहर निकाला जाता है और रात से सवारी होती है।
तो हमने अभी उम्मीद जो पैलेस का museum है वो देखा और जो अदर जो होटल वाला पार्ट है उधर जाने की परमिशन नहीं थी। तो गाइड ने प्रॉपर हमें बताया कि Umaid Bhawan कब बना और इसके बनने के कारण क्या थे। तो ये सभी अपने गाइड के बारे में बहुत नई जानकारी मिली और बहुत अच्छा लगा। बहुत जानकारी जो हमें नहीं थी वो यहाँ पर आने के बाद मिली। तो आपको आजकल ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं फिर नई जगह पर। अभी Jodhpur में ही बने रहूँगी, तो अभी Jodhpur में और भी बहुत जगह की जो है आपको दृश्य दिखाऊंगी। बहुत सारे यहाँ पे जो किले हैं वहाँ घूमने चलेंगे। चलिए चलते हैं और मिलते हैं फिर नई जगह पर, नए प्लेस पे, नए टाइम पे। तो फिर तब तक लिए good bye, thank you so much for watching.